बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको Irani chadar की Cutting And Stitching सिखाने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके से, जो कि आप घर पे बना सकते हैं। बस इस चादर को बनाने के लिए आपको ज़्यादा विथ के कपड़े की ज़रूरत होती है और ये चादर आप किसी भी कपड़े में बना सकते हैं, कॉटन में बना सकते हैं, आप चाहें तो लाइक्रा में बना सकते हैं, जो भी आपके पास फैब्रिक अवेलेबल है आप उससे बना सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको जो है पेपर पे इस चादर की Cutting सिखाऊंगी ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, क्योंकि हम अगर डायरेक्ट कपड़े पे Cutting करेंगे तो वो कपड़ा बहुत ज़्यादा बड़ा होता है तो उसमें समझ में नहीं आएगा। सबसे पहले हम इसका मेजरमेंट सीख लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये डॉल ली है। इसमें सबसे पहले हमें लेंथ लेनी होती है, जो कि हम यहाँ पे हमारी फोरहेड से लेके हम पैरों तक रख सकते हैं या उससे थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमारे कपड़े के विड्थ के ऊपर डिपेंड होता है। यानी आपके कपड़े की विड्थ सबसे ज़्यादा होनी चाहिए, यानी 68 या उससे ज़्यादा, तो ही आप जो है इस तरह का Irani chadar आसानी से घर पे बना सकते हैं। लेकिन अगर कम विड्थ का है तो आप या तो उसमें जोड़ लगाएं या फिर आपको छोटी चादर ही बनानी होगी। तो ये नाप लेने के बाद में हमें जो दूसरा नाप लेना है वो हमारे जो है फोरहेड का नाप होगा, यानी यहाँ पे हमें हाफ नाप लेना होगा, यानी इस तरीके से एक आईब्रो से दूसरे आईब्रो तक, या फिर चेहरे की पूरी गोलाई आप ले सकते हैं, उसका हाफ करेंगे तो भी इसका मेजरमेंट काफ़ी होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको 3 मीटर फैब्रिक की ज़रूरत होगी, लेकिन वो जो 3 मीटर फैब्रिक होगा वो आपका 68 विथ का होगा। तो इसमें कपड़ा काफ़ी लगता है क्योंकि हमें पूरी बॉडी को उसमें लपेटना होता है, इसलिए हम इसमें ज़्यादा कपड़ा लेते हैं। तो हम यहाँ पे सबसे पहले 3 मीटर फैब्रिक लेंगे 68 विथ का, और फिर किस तरीके से इसकी Cutting करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो समझ लीजिए ये पेपर ही आपका 3 मीटर फैब्रिक है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। तो हमने यहाँ पे फोल्ड कर लिया। उसके बाद में हमें जो बंद वाला साइड है वहाँ से निशान लगाना होगा। तो यहाँ पे एक तरफ हम नीचे का पहले निशान लगाएंगे, नीचे यानी जहाँ से हम गोलाई देने वाले हैं। तो 30 इंच के करीब हमें बंद वाले हिस्से की तरफ से निशान लगाना है। ये हम हमारे जो Irani chadar है उसकी नीचे गोलाई देने के लिए कर रहे हैं। उसके बाद में क्रॉस करके हमें 12 इंच तक इस तरह लेना है और यहाँ पे निशान लगाना है। यानी क्रॉस में हम 12 या फिर 12.5 इंच ले सकते हैं और फिर यहाँ से हम गोलाई देंगे तो ये हमारी चादर की नीचे की गोलाई हो जाएगी। तो जो फोल्डेड हिस्सा है वो आपके कपड़े की विध है और ये वाला हिस्सा हम नीचे का गोलाई इस तरीके से देख के इसकी Cutting करेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरीके से इसकी Cutting हो जाती है। तो बहुत ही आसान इसकी Cutting है और इसको सिलने के लिए बहुत ही आसान है। आपको सिर्फ जो हमने गोलाई दी है उसको डबल फोल्ड करके बारीक सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे आप चाहें तो सिंगल फोल्ड करके सिलाई लगा दें और इसमें आप बारीक लेस भी लगा सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारी नीचे की सिलाई बिल्कुल इस तरीके से होगी और जो सामने वाला प्लेन हिस्सा रहेगा यहाँ पे हम बस एक बार फोल्ड करेंगे और एक बार फोल्ड करने के बाद में हमें सिंपल सिलाई लगानी है। और जो हम ये फोल्ड करेंगे हमारी ये चौड़ाई एक से डेढ़ इंच तक रहेगी। तो जैसे आपकी कपड़े की विड्थ अगर ज़्यादा है तो आपको जो है ये चौड़ाई आप थोड़ी सी ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपल इसे फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। इतना करने के बाद में हमें यहाँ पे इसका सेंटर निकालना है जो कि हमारे सर पे रहेगा। और यहाँ पे हमें जो है मार्किंग करनी होगी, यानी हमने जो एक आईब्रो से दूसरे आईब्रो तक नाप लिया है ग्यारह इंच तक, तो उसका हाफ हमने किया साढ़े पाँच इंच। देखिए इस तरीके से इसका हाफ करेंगे हम, क्योंकि हमने कपड़े को डबल फोल्ड किया है। तो उसी तरीके से ग्यारह इंच को हम इस तरह हाफ करेंगे। लेकिन अगर आप पूरे चेहरे की गोलाई ले रहे हैं तो उसका आपको चौथा हिस्सा लेना होगा। तो यहाँ से यहाँ तक हम साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने फोल्ड किया और इसमें निशान लगा दिया है। तो ये टोटल लंबाई इसकी जो है वो ग्यारह इंच तक रहेगी। तो इतना करने के बाद में हमें इलास्टिक लगाना है। तो इलास्टिक दो तरह की आती है, वाइट वाली या फिर ब्लैक वाली। ब्लैक वाली जो है थोड़ी लूज़ रहती है और वाइट वाली थोड़ी टाइट रहती है। जो आपको कंफर्टेबल लगे आपके हिसाब से आप इलास्टिक ले सकते हैं। और जितना हमने चेहरे के लिए मार्किंग किया है उतना ही हम इलास्टिक भी लेंगे। तो आप चाहें तो थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं सिलाई के लिए फोल्ड करके, अगर वो लूज़ है तो आप थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे बारह इंच तक की इलास्टिक कट करेंगे, लेकिन इलास्टिक मैं कहूँगी कि आप अपने साइज़ के हिसाब से लीजिए। अगर आपका सर छोटा है बड़ा है उस हिसाब से इलास्टिक कम या ज़्यादा हो सकती है। तो समझ लीजिए कि ये हमारी इलास्टिक है और इलास्टिक को जो हमने निशान लगाया है बस इसी निशान पे हमें लगाना होगा। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से इलास्टिक को रखेंगे और सिलाई लगाएंगे, फिर दोबारा से फोल्ड करेंगे, सामने वाले निशान पे हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से Irani chadar घर में तैयार हो जाती है। तो मैं आपको बताती हूँ कि देखिए डॉल को हम इस तरह, देखिए मैं आपको रख के बता रही हूँ, नीचे से अगर आपकी जो चादर लंबी है तो इस तरीके से रहेगी, पीछे वाला हिस्सा रहेगा ये गोल जो हमने कट किया था, और ये प्लेन सादा सामने वाला। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने तीन मीटर फैब्रिक लिया है। तो मेरे पास जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा विड्थ का कपड़ा नहीं है, सिक्सटी से थोड़ा सा कम है, लेकिन मैं आपको इसके अंदर इसकी Cutting बता देती हूँ, क्योंकि आ, मैंने अलग से कपड़ा जो है नहीं ख़रीदा है Irani chadar के लिए, मेरे पास पहले से ही कपड़ा मौजूद था चार मीटर का, तो मैं आपको इसी में इसकी Cutting और स्टिचिंग सिखा देती हूँ। लेकिन आपको जो है बहुत ज़्यादा लंबा बनाना है तो आपको जो है फैब्रिक की जो विड्थ है वो सिक्सटी एट इंच तक लेनी होगी। तो इस कपड़े की जो विड्थ है मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ। तो हम यहाँ से यहाँ तक इसे मेजर करेंगे। तो देखिए इसकी जो विड्थ है वो फिफ्टी फाइव इंच तक आ रही है, जो कि नॉर्मल है। तो हम यहाँ पे इसे ले लेंगे। बहुत ज़्यादा पैर तक मैं इसे नहीं बनाऊंगी, मैं थोड़ा सा छोटा ही इसे बनाने वाली हूँ। तो इस कपड़े की विड्थ हमने नाप ली है। अब हमें जो है तीन मीटर तक कपड़ा अलग कर लेना है। तो यहाँ पे हम तीन मीटर फैब्रिक इसमें से निकाल लेंगे, क्योंकि तीन मीटर फैब्रिक जो है काफ़ी हो जाता है Irani chadar बनाने के लिए। क्योंकि अगर आप ज़्यादा विड्थ का फैब्रिक ले रहे हैं और तीन मीटर से और ज़्यादा लेंगे तो वो चादर जो है बहुत ज़्यादा लटक जाएगी, तो वो आप संभाल नहीं पाएंगे। तो नॉर्मल जो लंबाई के हिसाब से तीन मीटर ही इसमें कपड़ा लगता है।
तो मैंने यहाँ पे देखिए तीन मीटर तक नाप लिया है, एक्स्ट्रा हम यहाँ पे कट करके निकाल देंगे। तो ये मैंने एक मीटर अलग कर लिया है। अब हम इसी के अंदर पहले निशान लगाएंगे, उसके बाद में हम चादर की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए बस आपको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। नॉर्मल जैसे हम कपड़ा फोल्ड करते हैं तो डबल फोल्ड करके आपको कपड़ा इस तरीके से बिछा देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे कपड़े को बिछा दिया है। अब हम इसके अंदर निशान लगाएंगे। ये देखिए खुला वाला हिस्सा है और यहाँ पे इस तरफ ये बंद वाला हिस्सा है। तो ये जो बंद वाला हिस्सा है हम यहाँ से सबसे पहले गोलाई देंगे। तो गोलाई के लिए मैंने यहाँ पे तेईस इंच तक रखना है और निशान लगाना है। देखिए इसकी विड्थ 55 इंच है, लेकिन अगर आपको कम लग रही है तो आप यहीं से जोड़ लगा सकते हैं। तो यहीं से चादर की लंबाई आपकी बढ़ जाएगी। और ये जो कॉर्नर है यहीं से हमें चादर के लिए शेप देना है। देखिए इस कॉर्नर को हम कट करके अलग कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसका मेजरमेंट लगा लेते हैं। तो बंद वाले हिस्से की तरफ से थर्टी इंच पे हमें मार्क करना है। किसी भी साइज़ के लिए आप यहाँ पे ट्वेंटी एट या फिर थर्टी इंच पे मार्क कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थर्टी इंच पे मार्क कर दिया है। अब यहाँ कॉर्नर पे हम मेजर टिप को रखेंगे और कॉर्नर पर से हमें जो है गोल ड्रॉ करना है, यानी आपको यहाँ पे हल्का सा सर्कल देना। आप चाहे तो अंदाजे से भी लगा सकते हैं। तो इस चादर की कटिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया, इसकी कटिंग मैंने कर दी है। देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी जो है ये चादर की कटिंग हो जाती है। उसके बाद सामने वाला हिस्सा हम लेंगे जो कि हमारे फेस पे रहेगा। ये प्लेन सिंपल सामने वाला हिस्सा है और यहाँ पे हम सेंटर मार्क कर देंगे जो हमारे सर पे हिस्सा रहेगा। ये जो फोल्डेड एरिया था तो यहाँ से हम सर पे रखेंगे और बिल्कुल यहीं से हमें निशान लगाना है इलास्टिक के लिए। तो हमने जो मार्क किया तो उस हिसाब से हम साढ़े पाँच इंच पे यहाँ पे निशान लगा देंगे दोनों तरफ। तो खोलने के बाद ये ग्यारह इंच तक हो जाएगा। देखिए इस तरीके से खोल देंगे तो यहाँ पे हमारे पास ग्यारह इंच तक ये निशान कंप्लीट हो जाएगा। तो यहीं पे हम इलास्टिक को लगाएंगे जो कि हमारे सर पे रहेगा। तो हमारे चेहरे की गोलाई हमने लिया, उसका हाफ किया तो हाफ करेंगे तो उतना ही होगा, यानी ग्यारह इंच तक। तो इसे मैं थोड़ा सा और बड़ा निशान लगा देती हूँ। और इसके बाद में हम जब सिलाई करेंगे तो हम यहाँ पे एक इंच तक अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। देखिए एक इंच आपको फोल्ड करना है और सिंपल एक सिलाई लगानी है। आपको डबल फोल्ड बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि ये साइड वाली किनारी है तो यहाँ से धागा बिल्कुल नहीं निकलेगा। तो यहाँ से हम सिंपल एक बार फोल्ड करके पूरे जो चादर है उस पर सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से। और फिर लास्ट में हम इसके अंदर इलास्टिक को लगाएंगे। और जो हमारा गोल वाला हिस्सा है नीचे का जो हमने कट किया है तो यहाँ पे आप चाहें तो लेस भी लगा सकते हैं। और हम इसे जो है डबल फोल्ड करके बहुत ही बारीक सिलाई लगाएंगे। आपको अगर पिको कराना है तो आप पिको भी करा सकते हैं। तो चलिए हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो तरह के मेरे पास इलास्टिक है। मैं यहाँ पे ब्लैक वाली यूज़ कर रही हूँ, ब्लैक वाली थोड़ी सी लूज़ होती है। तो यहाँ पे इलास्टिक को हम इस तरीके से मेजर करेंगे, यानी हमने जो निशान लगाया था ग्यारह इंच, तो हम यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हम फोल्ड करके लगाने वाले हैं। तो मैंने बारह इंच यहाँ पे इलास्टिक ले ली है। आप अपने हिसाब से ग्यारह, बारह या फिर साढ़े दस इंच आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इलास्टिक कट कर दी है।
तो सिलाई करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे प्लेन वाला हिस्सा लेंगे, यानी जो हिस्सा हमारे सर पे रहेगा, तो एक इंच तक हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे। तो एक इंच देखिए मैंने यहाँ पे इतना किया है। सिंपल देखिए इस तरीके से बस फोल्ड करना है और एक सीधी सिलाई हम इसके ऊपर लगा देंगे। तो इसकी सिलाई भी बहुत ज़्यादा आसान है, कोई झंझट नहीं है, बस आपको दो ही सिलाई इसके अंदर लगानी होती है। और आजकल तो ईरानी चादर अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है और मैं क्योंकि कॉटन के फैब्रिक में बनाना चाहती हूँ तो मेरे पास अभी फैब्रिक मौजूद नहीं है। मुझे जो है 68 या 70 विथ का फैब्रिक चाहिए। किसी दिन अगर मेरे पास हो जाएगा तो इंशाल्लाह मैं वो चादर भी आपको बना के बताऊंगी किस तरीके से वो चादर बनाई जाती है। तो मैंने यहाँ पे देखिए इस हिस्से को फोल्ड किया और मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अब जो है नीचे वाला हिस्सा है यानी हमारा राउंड वाला, यहाँ पे हम डबल फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो इसमें मैं लेस नहीं लगा रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे डबल फोल्ड करूँगी फिर सिलाई लगाऊंगी। तो सिंपल मैंने पहले एक बार इसे फोल्ड किया, सिलाई लगाया, उसके बाद मैंने दोबारा से इसे फोल्ड किया और फिर इसके ऊपर सिलाई को लगा दिया है। तो हमारी सिलाई देखिए हो चुकी है। ये देखिए मैंने बहुत ही बारीक सिलाई पूरी गोलाई से इसके ऊपर लगा दी है। आपको अगर पिको कराना है तो आप करा सकते हैं। तो सिलने के बाद में ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो इसकी विड्थ अगर ज़्यादा होगी तो आपकी लेंथ के हिसाब से बहुत ही सही रहेगा, क्योंकि पहनने के बाद ये नहीं तो छोटा दिखेगा। तो यहाँ पे अब हमें इलास्टिक को लगाना है। तो मैं आपको इसका तरीका बताती हूँ किस तरीके से आपको इलास्टिक को लगाना है। तो ये जो हमने दो निशान लगाया है साढ़े पाँच इंच पे, यहीं पे हमें इलास्टिक को अटैच करना है। इसे हम इस तरह खोलेंगे और अंदर की तरफ से हमें इलास्टिक को लगाना है। तो देखिए यहाँ पे जो हमने निशान लगाया था यहाँ पे हम रखेंगे हाफ इंच, उसके बाद सिलाई लगाएंगे डबल, और जो दूसरा वाला हिस्सा है हमारा यहाँ पे हम रख के सिलाई लगाएंगे तो हमारी इलास्टिक जो है इसमें लग जाएगी। गोलाई में बारीक लेस लगाना है, पाइपिंग लगाना है तो आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम इलास्टिक को लेते हैं पहले और जो हमने निशान लगाया था उसी के ऊपर हम लगा देंगे। फ्रेंड्स ये वीडियो जो है मैंने किसी की रिक्वेस्ट पे बनाया है, क्योंकि मुझे बार बार कमेंट आ रहा था ईरानी चादर के लिए। Instagram पर भी मुझे कमेंट आया था, पर मैंने अभी तक नहीं बनाया था। तो आज मैंने जो है किसी की रिक्वेस्ट पे इस वीडियो को बनाया है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे देखिए हमारी चादर बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं डमी को पहना के आपको बताऊँगी। सबसे पहले आपको नोज़ पीस लगा लेना है, अगर आप नोज़ पीस लगाते हैं। उसके बाद में देखिए इस तरीके से आपको पहनना है। बहुत ही सिंपल है। इलास्टिक को हम सर के पीछे इस तरह रखेंगे और बस चादर को इसके ऊपर हम इस तरह कर देंगे और सारे हिस्से को हम पीछे की तरफ कर देंगे। पहनने के बाद में देखिए इलास्टिक कुछ इस तरीके से सर पे दिखाई देती है। तो ये आप अपने हिसाब से टाइट या लूज़ कर सकते हैं। तो इसकी पूरी लंबाई आप देख सकते हैं। मेरे कपड़े के हिसाब से मैंने इसे तैयार किया है। और यहाँ पे जो है वो शीज़ा ने पहना है। शीज़ा की हाइट माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है, तो उसके हिसाब से चादर मुझे छोटी लग रही है, लेकिन तो भी आपको ये पहन के बताइए। देखिए इस तरीके से इसे पहनना है। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से चादर को बनाना। तो मैं ये चादर बाद में सारा को दूंगी, क्योंकि सारा के हाइट के हिसाब से ये चादर बहुत ही परफेक्ट बनी है। तो ये देखिए इस तरीके से है। आप चाहें तो किसी भी तरफ इसे इस तरह फोल्ड करके पहन सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा आसान होती है इस तरह की चादर को पहनना।
इसकी चौड़ाई आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी आई है। लेंथ थोड़ी सी कम है क्योंकि शीज़ा की हाइट बहुत ज़्यादा है। तो सारा ने देखिए अब इसे पहना है और इसके हिसाब से माशाल्लाह बहुत सही बनी है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।